आपको एक बात बतानी है You are the best mom in this world Thank you, thank you so much Always sport के लिए This season में साथ देने के लिए And one more thing दुनिया में जिससे सबसे ज़्यादा प्यार करती होना वो आप है और हाँ, कभी डांट भी खाई है और मार भी खाई है पर अलगी मज़ा है उसका मेरे लिए तो हर दिन ही मदस्टे है Happy Mother's Day मेरी हर गलती में भी मैंने उस अकेली की हाँ देखी मैंने रव तो नहीं देखा पर मा देखी और मुनवर का वो शेर है ना कि किसी के हिससे घर आया तो किसी के हिससे दुका आई मैं घर में सबसे छोटी थी और मेरे हिससे मा आई ममा बस मुझे आपका साथ चाहिए और आज पूरा वर्ल्ड आपका दिन सेलिब्रेट कर रहा है और मैं हर मिनट हर सेकेंड मदस्टे सेलिब्रेट करती हूँ क्योंकि ममा आप मेरे साथ रहती हो और बाते तो बहुत है कहने को पर हाँ हमना लाइफ में कहीं भी चले जाए कितना भी अचीव कर ले मगर जो सकून आपके साथ है ना ना तो वो कहीं मिल पाएगा और ना ही वो कहीं से खरीदा जाएगा सो ममा ओल्वेस चे वीद मी और लव मी फोरेवर हापी मदस्टे जब भी मेरा इश्क और महोबत से कोई काम होगा पहला और आखरी खत्मा तेरे ही नाम होगा मेरी जिंदगी मेरा मनी बैंक मेरा सिरुक्षा का वज़ मेरे ममा हैपी मदस्टे आपको I think you are the best leader mom तोगि पहले आप पीटते हो फिर सहलाते हो और फिर काम भी कर रहा लेते हो ममा पता नहीं कौन सा जदू है आपने अच्छा एक बात बता देता हूँ ट्रीनी के डिबे में पैसे रखना छोड़ दो मुरना पता नहीं कब आपका लाइक बेटा ना लाइक हो जाए लेकिन ऐसा नहीं होगा mom हाँ पांचसाद बार ज़रूर निकाले थे ट्रीनी के डिबे से पैसे मुझा कर रहा हूँ ममा जापका दिन है आपसे बहुत प्यार करता हूँ ममा हैपी मदर स्टे मुम धंदन सत्गुरू ते रही आश्रा हैपी मदर स्टे मुमा थैंक यू सो मच मेरी हर एक विश पूरी करने के लिए मुझे समझने के लिए और थैंक यू इतने अच्छे स्कूल में मेरी एड्मिशन करवाने के लिए जहां पर सबसे पहले इंसानियत सिखाई जाती है और हाँ एक बात और मुझे लाइफ में और कुछ नहीं चाहिए मेरी गुनाहों को धो देती है मा जब गुस्से में होती है तो रो देती है मेरी ख्वाहिश है मैं फिर से फरिष्टा बन जाओ मा से इस तरह लिपट जाओ कि बच्चा हो जाओ मुझे बस इतना ही कहना है कि आज तक ना तो मैंने किसी भगवान को देखा और ना ही किसी फरिष्टे को और ना ही देखना चाहती हूँ क्योंकि मेरे पास आप छोटी सी छोटी बात हो या बड़ी सी बड़ी बात जो कमफट आपके साथ शेयर करने में है और किसी के साथ भी नहीं है थांक यू ममा मैं लाइफ में आने के लिए और थांक्स तो मी आलसो कि मैं आपकी लाइफ में हूँ हापी मदर्स डे ममा उदास रहने को अच्छा नहीं बताता कोई भी जहर को मीठा नहीं बताता कल रात देखा था अपने आपको अपनी मा की आखों में ये आइना हमें बूढ़ा नहीं दिखाता हापी मदर्स डे मॉम वैसे ये बास सच है ममा मा के लिए एक बेटा हमेशा बच्चा ही रहता है चाहे वो कितना ही बड़ा क्यों ना हो जाए आज आपका दिन है ममा ठैंक्यू मुझे रोज नहलाने के लिए पीट पीट कर बातरूम ले जाने के लिए अच्छा अच्छा खाना खिलाने के लिए पापा से बचा कर खुद मारने के लिए और ममा अब तो सो रुपे दे दोगे ना लभों पे उसके कभी बद्वा नहीं होती बस एक मा है जो मुझसे कभी खफा नहीं होती ए अंदेरे देख ले मुझे तेरा काला हो गया मा ने आँके खोल दी घर में उजाला हो गया वैसे तो बहुत कुछ है कहने के लिए ममा लेकिन समझ में नहीं आ रहा कैसे स्टार्ट करूं वैसे तो हर एक दिन ही आपका दिन है लेकिन आज भी आपका दिन ही है हैपी मर्दर्सडे मॉम यूनो सबसे बेस्ट थिंग क्या है जो मैंने आपसे सिखी है कैसे हर सिच्वेशन में मुस्कुराना है चोटी से लेके बड़ी बात तक मैं आपसे शेयर कर लेती हूँ तो थैंक यू सो मच फर एवरेथिंग वांस अगेन हापी मॉदर्सडे ममा जब कभी किष्टी मेरी सैलाव में आ गई दूआ करती हुई मा खुआव में आ गई और चलती फिरती आँखों से अजा देखी है मैंने जन्नत तो नहीं देखी पर मा देखी है धंदन सद्गुरू तेरा ही आश्रा हैपी मदस्रे माम लव यू बहुत प्यार है आपसे अच्छा ममा सुनो आपको याद है कि आपने मुझे लास्ट टाइम कब डांटा था शायद याद नहीं होगा क्योंकि पूरी दुनिया में सबसे ज़ादा प्यारी आप मुझसे करते हो और वांस अगेन हापी मदस्रे मा कहने को तो एक अक्षर का शब्द है मगर उसके पीछे तमाम दुनिया की खुशी, संगर्श और कुर्बानिया छिपी होती है मा जो पूरी दुनिया से नौ महीने जादा हमें जानती है आज उसका दिन है वैसे तो हर सेकिंड, हर दिन मा का ही होता है क्योंकि वो पास रहे या ना रहे लेकिन बच्चे के लिए उसकी दुआएं हमेशा साथ रहती तभी तो किसी शायर ने कहा है कि घेर लेने को जब भी बलाएं आ गई ढाल बन के सामने मा की दुआएं आ गई आज मदल से है तो हैपी मदल से सभी माओं को और मेरी मुम्मा को भी जिससे मैं लड़ती हूँ जगरती हूँ मगर हाँ सबसे ज़्यादा प्यार भी मैं उसी से ही करती हूँ बहुत से किस्से है मा के साथ मुझे याद है जब एक बार मा बाहर गई थी तो मुझे घर पे खाना बनाना पड़ गया था दस-बारा रोटियां बना कर ही मैं इतनी इरिटेट हो गई थी कि भाई और कितनी खाओगे एक मा ही है जिसने कितनी ही रोटियां बनाई है हम सब के लिए और एक-दो रोटि तो धक्ये से खिला देती है तभी तो वो मा है तो अभी तो उसे भगवान के बराबर का दर्जा दिया है मेरी मा में एक चीज बहुत कौमन है कि जब वो गुसा होती है वो रो देती है उसे लड़ना नहीं आता अपने हक के लिए वो लड़ती है अपनी अलाद के लिए वक्त बहुत हो गया है तो अब हैपी मदस्दे सबको और मैं यही कहूँगी कि सभी अपनी माओं को संभाल के रखी क्योंकि इससे बड़ा गहना और इससे बड़ी दौलत ना दुनिया में बनी है और ना बनेगी हैपी मदस्दे मॉम, I love you हैपी मदस्दे मॉम, कुछ लिखा था आपके लिए के तेरी आखों में प्यार दिखता है मुझे चाहे तु जताती नहीं है तेरा हर दुख समझती हूँ मैं चाहे तु बताती नहीं है बहुत कुछ कहना है तुझसे पर कह नहीं पाती तुझसे लड़कर भी तेरे बग्यार में रह नहीं पाती मेरे बिना कहे भी तु सब समझ जाती बता तु सही इतना प्यार तु कैसे कर पाती है मा, सच बताऊं तुझसे रूट कर भी मुझे नीन नहीं आती सब दुख दर्द खतम हो जाते हैं जब तू प्यार से सहलाती है बड़ा प्यार आता है जब गुस्जे में यू मुफ उलाती है जहां जरूरत पड़े वहां तू समझाती है समझ नहीं आता माँ इतना कुछ तू कैसे कर पाती है और हां माँ एक और बात जब कोई पूछे ना सुकून क्या है मुझे बस तेरी याद आती है मुझे बस तेरी याद आती है Happy Mother's Day माँ